Hello everyone, welcome to our channel mindboostingclasses। इस वीडियो में हम कक्षा तीन की हिंदी की कार्यपत्रिका नंबर 134 ए करेंगे, जिसकी दिनांक है 16 दिसंबर 2021 और इस worksheet में हम पत्र लेखन में प्रार्थना पत्र लिखना सीखने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। बच्चों, हमने पाठ जब मुझे सांप ने काटा में पढ़ा था कि बालक को बर्र ने काट लिया था, जिसकी वजह से उसकी उंगली में सूजन आ गई थी और बहुत दर्द भी हो रहा था। सोचिए, यदि अगले दिन उसे स्कूल जाना होता तो क्या वह ना, क्या वह जा पाता? नहीं जा पाता, है ना? नहीं ना। इस स्थिति में वह अपने विद्यालय के प्रधानाचार्य जी को अवकाश यानी छुट्टी के लिए प्रार्थना पत्र लिखता। तो चलिए देखते हैं कि अवकाश के लिए प्रार्थना पत्र किस प्रकार लिखा जाता है। तो आज हम देखेंगे कि किस तरीके से प्रार्थना पत्र लिखा जाता है अवकाश के लिए, क्योंकि जब भी आप स्कूल नहीं जा पाते तो आप लोगों को एप्लीकेशन यानी प्रार्थना पत्र देना पड़ता है स्कूल में, जो प्रिंसिपल यानी प्रधानाचार्य या प्रधानाचार्य जी पढ़ती हैं, ठीक है। तो अब वो कैसे लिखा जाता है आज की worksheet में हम यही देखने वाले हैं। और अगर आपने ये चैप्टर नहीं पढ़ा जब मुझे सांप ने काटा, तो इसकी एनिमेटेड वीडियो की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप जाकर ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर दीजिएगा। पत्र लिखते समय इन बातों का ध्यान रखना चाहिए। पत्र की भाषा सरल व संक्षिप्त होनी चाहिए। पत्र में संबोधन, अभिवादन, विषय वस्तु, समापन उचित स्थान पर लिखा होना चाहिए, ठीक है। विषय हो गया, मतलब सब कुछ सही से ऑर्डर में लिखा होना चाहिए। पत्र में दिनांक और पत्र पाने वाले का पता अवश्य लिखा होना चाहिए, ठीक है ना। जिसको पत्र पहुंचाना है उसका पता और दिनांक। अब प्रश्न एक देखिए, बच्चों नीचे बीमारी के कारण दो दिन के अवकाश हेतु प्रधानाचार्य या प्रधानाचार्य जी को प्रार्थना पत्र दिया गया है। प्रार्थना पत्र लिखने का अभ्यास हम सभी को करना चाहिए। तो आइए अब हम अपने स्कूल का नाम, अपना नाम, कक्षा, वर्ग, अनुक्रमांक व दिनांक लिखकर इस प्रार्थना पत्र को पूरा करते हैं। सेवा में प्रधानाचार्य या प्रधानाचार्य जी, विद्यालय का नाम व पता। यहाँ पर आप अपने विद्यालय का नाम लिखेंगे, ठीक है। कोई भी आपके विद्यालय का नाम हो तो वो यहाँ पर आपको लिखना है और नीचे उसका एड्रेस लिखना है कि आपका स्कूल कहाँ पर पड़ता है, ठीक है। अब विषय, विषय क्या है? बीमारी के कारण अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र, ये आपने विषय डाल लिया, ठीक है। फिर हम लोग क्या करते हैं, श्रीमान जी या श्रीमती जी। तो अगर देखो, अगर आप प्रधानाचार्य जी को लिख रहे हो तो श्रीमती जी बोलोगे और अगर प्रधानाचार्य को लिख रहे हो तो श्रीमान जी बोलोगे। अब यहाँ प्रधानाचार्य और प्रधानाचार्य के बीच क्या अंतर है? प्रधानाचार्य तो हम लोग प्रिंसिपल सर को कहते हैं और प्रधानाचार्य जी हम प्रिंसिपल मैम को कहते हैं, ठीक है।
तो सविनय निवेदन यह है कि कल रात से मुझे बुखार है, मुझे डॉक्टर ने दो दिन तक आराम करने की सलाह दी है, इसलिए मैं स्कूल नहीं आ सकता। अगर आप बॉय हैं और नहीं आ सकती अगर आप गर्ल हैं। मुझे दिनांक डैश से डैश तक अर्थात दो दिन का अवकाश प्रदान करें। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि आज कितनी तारीख है, आज है सोलह तारीख। तो सोलह से सोलह कैसे पूरी पूरा कैसे लिखेंगे, सोलह बारह दो हज़ार इक्कीस से दो दिन तक, यानी अठारह मान लेते हैं, ठीक है, अठारह बारह दो हज़ार इक्कीस तक, इधर आप ये डेट डाल लेंगे, ठीक है, अर्थात दो दिन का अवकाश प्रदान करें, आपकी अति कृपा होगी। इस तरीके से टोटल आपका हो जाएगा। धन्यवाद। इस तरीके से हम लोग लिखते हैं, अपनी बात को समझाते हैं। फिर आपका आज्ञाकारी शिष्य अगर आप बॉय हैं और आपकी आज्ञाकारी शिष्या अगर आप गर्ल हैं, ठीक है। चलिए आपका, आप देखो यहाँ पर लिखा है गर्ल के लिए ये लाइन है, देखो आपकी आज्ञाकारिणी शिष्या, और बॉय के लिए ये, ये लाइन है आपका आज्ञाकारी शिष्य, ठीक है। अब यहाँ आप अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पर अपना कक्षा वर्ग एवं अनुक्रमांक लिखेंगे और यहाँ दिनांक डाल देंगे आज की, यानी सोलह बारह दो हज़ार इक्कीस, राइट। चलिए इस तरीके से आपने सीख लिया कि कैसे हम लोग प्रार्थना पत्र लिखते हैं। अब हमें अपना एक प्रार्थना पत्र लिखना है। प्रश्न दो में यही पूछा गया है, बोला गया है, बच्चों आपने प्रश्न एक में बीमारी के कारण अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र लिखना सीखा। चलिए अब चाचा जी की शादी में जाने के लिए चार दिन के अवकाश हेतु प्रधानाचार्य या फिर प्रधानाचार्य जी को प्रार्थना पत्र अपनी कॉपी में लिखिए। तो वो अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे लिखा जाता है। उससे पहले अगर आप Maths quiz खेलना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी आपको। अगर ये जानना चाहते हैं कि किस ऐप से मैं पढ़ाती हूँ तो उसके लिए भी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाकर देख सकते हैं। तो आइए जल्दी से देख लेते हैं आप कैसे लिखेंगे प्रार्थना पत्र। तो ये देखो, ये जो है ना आपका प्रार्थना पत्र है, इसको आप लोग लिख लेना। इसमें मैंने क्या किया है, वैसे ही सेम लिखेंगे सबसे ऊपर सेवा में प्रधानाचार्य या प्रधानाचार्य जी जो भी हैं आपके स्कूल में, ठीक है। उसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पर अपने विद्यालय का नाम व पता लिख लेंगे। फिर विषय, बीमारी के कारण अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र, श्रीमान या फिर श्रीमती जी, अगर प्रिंसिपल मैम है तो श्रीमती यूज़ करेंगे, प्रिंसिपल सर है तो श्रीमान यूज़ करेंगे। सविनय निवेदन यह है कि आगामी 20 तारीख को मेरे चाचा जी का शुभ विवाह होना तय हुआ है। चाचा जी के विवाह के लिए मेरे घर के सभी सदस्य हमारे गांव जाएंगे, क्योंकि घर पर कोई नहीं होगा, इसलिए मेरा भी विवाह में जाना आवश्यक है। अतः मैं आपसे अनुरोध करती हूँ, क्या करता हूँ कि कृपया मुझे चार दिन का दिनांक, चार दिन का दिनांक बीस बारह दो हज़ार इक्कीस से दिनांक तेईस बारह दो हज़ार इक्कीस तक अवकाश प्रदान करें, ठीक है। तो ये जो है आप लोगों को लिख लेना है। फिर आपकी अति कृपा होगी। धन्यवाद। धन्यवाद के आगे आपका आज्ञाकारी शिष्य बॉय के लिए, आपकी आज्ञाकारी शिष्या गर्ल के लिए। यहाँ नाम, यहाँ कक्षा वर्ग एवं अनुक्रमांक और यहाँ पर दिनांक डाल लेंगे। ठीक है, तो इस तरीके से आप लोगों को लिख लेना है। यहीं पर आज की worksheet समाप्त होती है। Please like the video and subscribe our channel. Thank you.